Hey guys, welcome back to the Optin Influencers. आप सभी का बहुत बहुत welcome है आज की वीडियो में। आज हम बिटकॉइन के बारे में बात करेंगे और कॉइन्स की थोड़ी एक अपडेट देखेंगे और एक बड़ी खबर है जो आप लोगों को अंत में बताने वाला हूँ। उस तक बनने, उसको जानने के लिए आपको वीडियो में बने रहना होगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, Telegram ज्वाइन करना है। हमारा Telegram पर आपको अपडेट्स मिलती रहती है, चार्ट्स वगैरह मिलते हैं। मैक्रो आउटलुक की बात ज़्यादा करते हैं हम अपने चैनल पर, जो माइक्रो आउटलुक है उसकी कम बात करते हैं। मैक्रो आउटलुक यानी कि बड़े पिक्चर में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, उसके बारे में अपडेट आपको इस चैनल पर मिलती है। सब्सक्राइब करके जाइएगा, Telegram को ज्वाइन करिएगा। सबसे पहले हम बिटकॉइन को देखते हैं। Let us सी, पहले हम देख लेते हैं मार्केट कैप क्या चल रहा है। 1.04 ट्रिलियन है। ऐसा लग रहा है देखने से कि ये मार्केट जो है वो एक ट्रिलियन को एज अ सपोर्ट लेने की कोशिश कर रही है, which is a good sign. Good sign क्यों है यार? एक ट्रिलियन एक बहुत बड़ा साइकोलॉजिकल सपोर्ट है। जब कोई कहीं पर आप न्यूज़ आर्टिकल डालते हो, कभी कुछ भी डालते हो, तो आप ये बताते हो कि बिटकॉइन की या फिर क्रिप्टो की टोटल मार्केट कैप जो है वो एक ट्रिलियन के आसपास है। तो एक ट्रिलियन एक बड़ा नंबर होता है जो इस बुल मार्केट में हमने अचीव किया था 2021 की 2022 की, आप जो कह लो, दोनों में बहुत बड़ा प्रॉफिट हम लोगों को देखने को मिला था। तो एक ट्रिलियन का जो जो हमारा सपोर्ट है वो बन बरकरार रहना चाहिए एज ऑफ now. और दूसरी चीज़ ये है कि पिछले 2017 में हमने देखेंगे अगर तो 700 से 900 मिलियन के बीच में एक सपोर्ट बना था, यानी कि वहाँ तक हमने एक बुल मार्केट जो है बनाई थी, ठीक। तो वहाँ पर अभी के लिए एक सपोर्ट बना हुआ है। तो 700 से 900 जो है मैक्सिमम मेरा जो बेट है वो यही है कि क्रिप्टो मार्केट अगर गिरती है तो वो 700 से 900 मिलियन के जो हमारा मिलियन सॉरी बिलियन है वहाँ पे सपोर्ट लेगी जाकर। तो ये मेरा एक टेक है जो पर्सनली मैं सोचता हूँ और आप लोगों को बताया भी है क्यों। और मैंने आपको बताया था ये सब होने से पहले जब अभी ये बॉटम टच करके आया था, जो कि अराउंड बनाया था इसने 17,700 के अराउंड। तो अब बिटकॉइन की बात करते हैं। बिटकॉइन में अगर हम बात करें तो वॉल्यूम प्रोफाइल जिस जगह पे बैठी थी, मैंने आपको बोला था 21,500 से लेकर 20,500 का जोन, और एग्जैक्टली उस जोन से हम बाउंस करने की कोशिश कर रहे हैं, उससे बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। अगर मैं आपको मार्क करके दिखा दूं तो ये हमारा जोन है, वो एक 21,500 और एक हमारा जोन है ये वाला 20,500 का। तो इन दोनों के बीच में हम फंसे हुए हैं एंड ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकर होगा, क्योंकि इससे ऊपर हम पिछली दो कैंडल्स में हमने देखो यहाँ पर बना दिया था, ठीक। और इसके बाद दोनों ही कैंडल्स जो हैं हमारी, ये थोड़ी बहुत हमें आ, उसका संदेश देती है एक अप ट्रेंड के रिवर्सल का। लेकिन यहाँ पर आ, जो पावर्स है वो बुल रिगेन कर रहे हैं, क्योंकि अगर आज की क्लोजिंग जो है इस लाइन के ऊपर होती है जो कि इक्कीस पाँच सौ है, उसके ऊपर क्लोजिंग होती है तो हमारे लिए एक बुलिश साइन है। Because देखो वीपीवीआर में इस एरिया के अराउंड बहुत सारे बायर्स भी बैठे हैं, बहुत सारे सेलर्स भी बैठे हैं, तभी तो यहाँ पे वॉल्यूम जनरेट हुई है बहुत सारी। तो इस जगह को तोड़ना नीचे की ओर बेरिश था, मैंने आपको बोला इस जगह से बाउंस बैक ऊपर की ओर लेना बुलिश होगा। क्यों होगा यार? देखो अप ट्रेंड हुआ, अप ट्रेंड में 50% करेक्शन हुआ, यहाँ से 17 से लो, यहाँ पर अप ट्रेंड हुआ, उसका 50% करेक्शन हुआ, तो ये बुलिश बायस की ओर है, साफ साफ ये बुलिश हो जाएगा अगर ये प्राइस जो है इसी तरह से धीरे धीरे ऊपर की ओर जाने लगा। और अगर इस एरिया को तोड़ दिया 20,500 के एरिया को, तो हम कह सकते हैं कि यार जो मार्केट है वो बेरिश लग रही है देखने में। तो अभी के लिए मार्केट ने कुछ ऐसा किया नहीं है, कुछ भी ऐसा दिखाया नहीं, बट एक चीज़ जो पॉइंट आउट करने वाली है वो है वॉल्यूम। अगर आप वॉल्यूम की बात करो तो वॉल्यूम का ये एक पीक अच्छा लगा, ये पीक अच्छा लगा, फिर नीचे आते गए हम, फिर नीचे आते गए, कुछ इंटरेस्टिंग नहीं है। वॉल्यूम लास्ट जो आई थी वो हमारी 19 अगस्त को आई थी, अच्छी खासी और बहुत ज़्यादा वॉल्यूम थी, वो सेलिंग साइड की वॉल्यूम थी। अभी तक हमें ग्रीन वॉल्यूम में कुछ वैसा नहीं देखने को मिला जैसा हमें यहाँ देखने को मिला था 15 जून के अकॉर्डिंग, ठीक। तो 15 जून में हमें जो बुलिश थी वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिली थी। तो हमें वॉल्यूम चाहिए, हमें क्या चाहिए, वॉल्यूम मार्केट को ऊपर ले जाने के लिए। उसके लिए बुलिश न्यूज़ खबर है जो है वो काम आएंगी। अब बुलिश खबर पहली मैं आपको बता देता हूँ, चलो अंत में बताने वाला था। पहली बुलिश खबर जो हमारे सामने है वो यहाँ पर ये है, इथेरियम का मेननेट की मर्ज की जो है अनाउंसमेंट आ गई है। और इस मर्ज के अनाउंसमेंट में हमने यहाँ पर देखा है कि जो मर्ज होने वाला है वो सितंबर 6 के अराउंड पहली अपग्रेड आएगी, दो पार्ट में होगा। पहला पार्ट जो है वो यहाँ पर, आ, इस, उसका नाम यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए द बेलेट्रिक्स अपग्रेड जो है वो बेलेट्रिक्स अपग्रेड जो है बीकन चेंज पर होगी, वो सितंबर 6 को ग्यारह चौंतीस ए एम पर यूटीसी, ठीक उस टाइम पर, तो सितंबर 6 को होने वाली है। लगभग लगभग इथेरियम की मर्जिंग जो है उसका पहला प्रोसेस ये स्टार्ट हो जाएगा। तो तब तक एंटिसिपेट किया जा रहा है कि इथेरियम जो है वो अच्छी खासी रन कर सकता है, तो उस तक जो है हमें काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। अगर हम इथेरियम के चार्ट को खोलें तो इथेरियम ने यहाँ पर पिछले 3 दिन में हाँ थोड़ा बहुत दिखाया है, नीचे हम गए थे 1543 से और वहाँ से ऊपर आए। अब अगर ये डेली वाली ई एम एस को रखे रहता है सपोर्ट और ऊपर की ओर जाता है, मैंने आपको बोला था कि ये 1500 ना तोड़े, इन द वर्स्ट केस ये 1500 ना तोड़े, 1500 से नीचे आना बेरिश हो जाएगा इसके लिए बहुत ज़्यादा। और अगर इसको सपोर्ट लेता है, उससे ऊपर ही रहने की कोशिश करता है, तो थोड़ा बहुत आपके चांसेस हैं कि इथेरियम लेके डाल सकते हो, प्रॉफिट आपको दे सकता है। पर ये याद रखना सितंबर 6 से पहले सेल कर लेना, प्रॉफिट अपना बुक कर देना, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। वहीं अगर हम बात करें डॉट की, रून की, तो सब में कुछ खास हुआ नहीं है, थोड़ी बहुत रैली देखने को मिली हल्की फुल्की। एटम की बात करते हैं यार, एटम की बात करते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग मूव देखने को मिला। एटम 13 पे आ गया, 13 पे। ये डेली की कैंडल है, 20 वीकली को, 20 डेली को, सॉरी 20 वीकली को टच कर रहा है और 13 बहुत बड़ा जोन है। मैंने आपको अभी तब भी बोला था 10 वर्ष के अराउंड स्ट्रांग है, इसको ले लो सकते हो। स्ट्रांग बहुत कॉइन क्यों था, उस दिन बेरिश डे था, बहुत ज़्यादा बेरिश मूव हो रहा था। और अभी अगर आप देखोगे तो मैंने आपका 20% I think 10 to 20% ऐसे ही वीडियो में प्रॉफिट करा दिया पिछली वीडियो से अगर कंपेयर करोगे, एटम के बारे में बताया था। तो एटम अपने झोले में भर के रखना, एटम हमारे लिए काफ़ी अच्छी होगी। एटम मैंने अपने जो चैनल है वहाँ पर लोगों को दिलाया लगभग छः बजे के अराउंड जब ये आया था यहाँ पर, तो वहाँ से भी लोग प्रॉफिट बनाकर बैठे हुए हैं बहुत सारे चैनल पर। तो अगर आप और चाहते हो मिस आउट नहीं करना तो आप इसको ज़रूर लेना, एवैक्स को याद रखना, एवैक्स बहुत तगड़ा कॉइन है। डॉट को ज़रूर लेना, डॉट, एवैक्स, एटम, ये तीन मेरे वॉरियर हैं जिनको आपको रखना ही है। इन तीनों में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट लॉन्ग टर्म में बन के आएगा।
और ये खबरें थी आज की। आज कुछ इंटरेस्टिंग बात वैसे है नहीं, पर Telegram को ज्वाइन करना मत भूलना, Twitter फॉलो करना। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो।